हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सबका nikunj boutique में। मैं रेनू आज आपके लिए स्लीव्स का डिज़ाइन लेके आई हूँ जो कि समर के लिए बहुत ही कंफर्ट होगा और साथ ही सुंदर भी दिखाई देगा। स्लीव्स जो मैंने ऑलरेडी कट कर ली है उसकी लंबाई बता देती हूँ, ये 18 इंच है। आप इसको थोड़ा छोटा बनाना चाहते हैं तो छोटा बनाने, मैंने इसको थोड़ा लंबा बनाया है। 9 इंच मैंने इस तरह से नीचे आर्म होल की गोलाई ली है और 9 इंच ही मैंने इस तरह से साढ़े नौ के आसपास ये आगे से है मोहरी जहाँ से हमने तैयार करनी है। साथ ही मैंने ये इस तरह से ये बुकरम ली है पेस्टिंग वाली, जिसको कपड़े के ऊपर पेस्ट कर लिया है आयरन की हेल्प से, जिसकी जो चौड़ाई है वो एक इंच है। तो यहाँ से आप चाहें तो डेढ़ इंच तक इसको बॉर्डर को आगे से चौड़ा कर सकते हैं। मैंने ये एक इंच लिया है और जो कपड़े की चौड़ाई है वो तीन इंच के आसपास है। और इसकी जो लंबाई है बुकरम की वो मैंने पंद्रह इंच के आसपास ली है, लेकिन ये पाँच से छः इंच जैसे हमारी मोहरी तैयार होती है तो खुल के बारह इंच हो गया है, इतना ही इस्तेमाल होना है। साथ ही थोड़ा सा मैंने लंबा ले लिया है और साथ ही हम इस्तेमाल करेंगे ये ग्रीन वाली लेस जो मैंने अभी दिखाई थी। कपड़े को इस तरह से जो बाजू वाला कपड़ा है उसको खोल के इस तरह से रख लेंगे और इसमें हमने चुनट्स लगानी है। तो चुनट्स हमने, आप चाहें तो इसमें जो है धागा खींच के भी चुनट्स डाल सकते हैं या फिर इस तरह से छोटी छोटी चुनट्स डाल लेंगे आधा आधा इंच की। शुरू में हमने कपड़े को छोड़ना है, एक से डेढ़ इंच का गैप आगे से प्लेन रखना है और उसके बाद जो है प्लेट्स को इस तरह से आधा इंच की प्लेट है और आधा इंच का इनके बीच में जो गैप है वो रखा है और इस तरह से धीरे धीरे हमने प्लेट्स को लगा लिया है। प्लेट्स लगाने के लिए जैसे जितनी मोरी है ना उसमें आपको उससे डबल कपड़ा ले लेना है। वो बहुत आसान तरीका है कि जैसे आपने पाँच मोरी तैयार करनी है तो दस इंच का फैलाव ले ले, खुल के जो बीस इंच हो जाएगा। अब हम चुनट्स लगा के एक बारी चेक कर लेंगे कि हमारे पास कितना, तो साढ़े ग्यारह के आसपास है तो पाँच इंच करीब मैं इसकी मोहरी तैयार करूँगी तो काफ़ी है। और अब देखिए ये चुनट्स लग गई हैं। अब हमने जो कपड़ा लिया था जिसके ऊपर बुकरम को पेस्ट किया था वो ले लेंगे और इस कपड़े को इसके साथ हमने अटैच करना है। तो इसमें आगे थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा था वो मैंने कट किया है। तो अब हमने देखिए, आप चाहें तो इस तरफ से भी इसको सिल सकते हैं। मैं इसको जहाँ से प्लेन साइड ज़्यादा है वहाँ से कपड़े को सिलना अटैच कर रही हूँ। और आपको ध्यान रहे कि जब आप इस बुकरम को पेस्ट करेंगे ना कपड़े के ऊपर, तो एक तरफ सिर्फ उतना ही छोड़ना है जितना आपका मार्जिन जाएगा और दूसरी तरफ ज़्यादा छोड़ना है। और अब जो कपड़े को इसके ऊपर लगा रहे हैं तो आपको ध्यान रखना है नीचे जो चुनट्स हैं उनके फेस जो हैं चेंज ना हो जाए। जिस तरफ से हमने चुनट्स लगाई हैं वो उनका मुंह उसी तरफ रहना चाहिए। अब देखिए इस तरह से हमने इसको इसके साथ सिल लिया है। एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे और अब पलट के इसको इसके ऊपर ले आएंगे इस तरह से।
ये हमारी अब सीधी साइड है। तो सीधी साइड आएँगे, साथ ही मैंने लेस का इस्तेमाल करना है। तो इस तरह से ये कंट्रास्ट की मैंने लेस ली है। कमीज के अंदर जो है इस कलर का वर्क है। तो साथ ही इस तरह से लेस को थोड़ा सा अंदर दबाते हुए और जहाँ पे हमने ऑलरेडी सिलाई कर रखी है उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगाएँगे और लेस को बस इतना ही अंदर दबाएँगे जितना वो थोड़ा सा सिलाई में अटैच हो जाए। पूरे हिस्से पे हमने इसी तरह से लेस को लगा लेना है। कपड़े को अंदर फोल्ड कर देंगे और बिल्कुल किनारे किनारे से इस तरह से लेस को लगा के कंप्लीट कर लेंगे। दोनों स्लीव्स को हमने इसी तरह से रेडी कर लेना है। बहुत ही सुंदर लगती हैं इस तरह की स्लीव्स और गर्मियों में जो है काफ़ी खुली खुली होती हैं तो कंफर्ट भी लगती हैं। इस तरह से देखिए एक सिलाई हम और लगाएंगे, एक पैर का जो मार्जिन है वो रखेंगे। तो बाजू हमारी इस तरह से रेडी हो गई है। ये हमारी पहली बाजू है, दोनों बाजू ऑलरेडी मैंने रेडी कर रखी हैं। तो देखिए ये बाजू इस तरह से लगेगी और ऊपर भी चाहें तो आप चुनट्स लगा सकते हैं हल्की फुल्की, या फिर इसी तरह से प्लेन रखें। तो मैंने दोनों बाजू को सिर्फ आगे चुनट्स लगा के तैयार किया है, ऊपर प्लेन रखा है। तो देखिए वीडियो आपको आज कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, शेयर व लाइक करना और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इसी तरह से आप मेरे साथ जुड़े रहें। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।